दोस्तों प्याज महंगे हो जाते हैं तो सच में रोना आ जाते हैं जो लोग अपना खाना बिना प्याज के नहीं खा सकते या नहीं पका सकते उन लोग के जिंदगी में प्याज बहुत महतोपून रोल निभाता है वह लोग अपना खाना बिना प्याज के सोच भी नहीं सकते कुछ लोग प्याज सवाद के लिए खाते हैं वहीं कुछ लोग प्याज फाइदों के लिए इसका सेवन करते हैं प्याज के फाइदे सर से लेकर पाम तक से जुड़े हैं प्याज के कुछ फाइधे ऐसे भी हैं जो पूरे साल लिए जा सकते हैं लेकिन गर्मियों में प्याज के फाइधे बढ़ जाते हैं प्याज में विटामिन C पाया जाता है जो इमुनिटरी स्ट्रोंग करने मदद करता है वहीं प्याज एंटि उक्सिडेंट से भरपूर है जो स्वस्त रहने मदद करता है इसके अलावा कच्छा प्याज काने के और भी कई सारे फायदे हैं प्याज को डाइट में कैसे शामिल किया जा सकता है इन सभी से जोड़ी जानकारी विस्तार से हम आपको देंगे तो शुरू से लेकिए अन तक वीडियो को दिखते रहे हैं दोस्तों अगर आप गर्मियों के मौसम को सुख में बनाना चाहते हैं तो गर्मियों में मिलने वाले खास चीज़ों को फिन डाइट कर देने वाले हैं प्याज के फाइदे इसे मुझूद पॉच्टिक ततों के कारण हैं छिए हैं उसका पापाई जाता है जो अधिखतर जो c से काम करने मदद करते हैं करें के कवरी की मात्रा कम होती है और प्याज के फाइद हो सब मीनरल और विटामिन प्रहidents करने मदद करता है विटामिन C से भरपूर होने के कारण इम्मुनिटी स्ट्रॉंग करने में भी मदद मिलती है प्याज में पाई जानाला विटामिन B और फॉलेट मेटाबिल जो आका मेटबलिजम है उसको बढ़ाने मदद करता है प्याज के सैवन करने से रेड बलेड सेल की मातरा भी बढ़ाने में आपको मदद मिलती है दोस्तो एंटी उक्सिटेंस से भरपूर होने का मतलब है कि बिमारियों से बचे रहना आपको बता दे कि प्याज में एंटी उक्सिटेंस भरपूर मातरां पाये जाता है दिल को स्वस्त रखने के लिए ज़रूरी है कि ब्लड प्रेशर और कॉलिस्टोल ये सामाने बना रहे इसके अलावा अग शरीर एंटी उक्सिन्स से भरपूर रहना ज़रूरी है दुस्तों प्याज के फाइदों में कॉलिस्टो का लेवल कम बनाई रखने में मदद करते हैं और प्याज में क्योरिस्टिन नाम का एक फ्लेवनाइट अंटी उक्सिन्स पाया जाता है जो दिल की विमारी होने के असार को कम करने मदद करता है कई रिसर्च में है पाया गया है कि ब्लड शुगर लेवल समाने बनाए रखने प्याज बहुत मदद करते हैं प्याज का सेवन करना डायविडिस से गुज़र रहे लोगों के लिए फाइद मन्द है लेकिन इसके बावजुद प्याज का सेवन करने से पहले एक वर अपन डॉक्टर से सला जुरूर करें क्योंकि हर एक का शरीर अपने इसाब से चलता है उनकी इम्यून्टी अलग अलग होती है दुस्तों प्याज के बावज़ों में स्वस्त डायजेशन के लिए जाना गया है प्याज में ऐसे फाइबर और प्रिबायोटिक पाई जाती है जो आंत को स्वस्त रखने में मदद करते हैं प्याज में भरपूर मात्रा में प्रिबायोटिक पाई जाती है जो स्वस्थ डाइजेशन और स्ट्रोंग इम्यून्टी और आंद को स्वस्थ रखते हैं जोस्तों प्याज के फाइदे आप हडियों को मजबूत करने के लिए भी ले सकती है अपनी डाइट में शामिल करने स से प्याज को हडिया मजबूत होने मदद मिलती है और उम्र बढ़ते समय हडियों के कमजोर होना आम बात है लेकिन आप बढ़ती उम्र में भी हडियों को मजबूत रख सकते हैं दोस्तों क्योंकि अगर आप प्याज के समन करते हैं तो यह आपको हडियों को खराब होने से बचाता है और इसमें जो द्रवे होता है जिससे चिनाई बनी रहती है उसको बढ़ाने में मदद करता है प्याज इम्म्यून्टी स्ट्रॉंग करता है प्याज में पॉलिफिनोल्स नामका का एंटियोक्सिदंस पाया जाता है जो फ्री रेडिकल से लड़ने में मदद करते ह Free Radicals रोग जनक होते हैं जो श्रीर में बिमारी पायदा करते हैं Free Radicals स्वस्थ जाल के साथ मिल जाते हैं और बिमार करते हैं लेकिन अगर आप Anti-Oxidan-स का सेवन साही मतरह में करते हैं तो यह Anti-OxidanFrey Radicals मिलते हैं और उनको खदम कर देते हैं Anti-oxidants से बरपूर होने के कारद हमारा श्रीर Free Radicals से खत्रे से बचा रहता है और बिमार होने के असार कम हो जाते हैं दोस्तों बड़ती उमर के साथ आँखे कमजोर हो जाती हैं अगर आपको लंबे समय के लिए अपनी आँखों को स्वस्त रखना है तो आज ये अपनी डाइट में प्याज को शामिल करें दोस्तों ये आखों में होनेवल बिमारी से बचाव करने में अपकी मदद करेगा आखों को स्वस्त रखेगा क्योंकि आखों को स्वस्त रखने के लिए विटामिन E बहुत ज़रूरी है और जो प्याज में पाया जाता है प्याज की मदद से आखों को स्वस्त रखने का सबसे असान तरीका है हर बार खाना बनाते समय आप ही प्याज को काटे प्याज काटने से आखों में पानी आता है जिससे आखें साफ होती है और स्वस्त भी रहती है दोस्तों प्याज सहत के साथ सा तवचा के लिए भी बहुत फाइदेमन माना गया है प्याज में ऐसे कई पोस्टिक्तों पाई जाते हैं जो तवचा को सहतमन बना कर रखते हैं जैसे कि प्याज में विटामीन A, विटामीन C, विटामीन E, यह भरपूर मातरा में पाई जाती है, जो तुछा को स्वस्त बनाए रखने मलद करती है। और डेक्ट तोचा पर लगाने से भी इसके फ़ाइदे मिल जाते हैं। प्याज बालों के लिए बहुत फाइदे मंद हैं, दोस्तों बालों के लिए कई सारे भाग जैसे दोड़ भरी जंदिगी का सबसे ज़्यादा असर बालों पर पड़ता है, बालों को रुजाना की गंद्गी, धूल, मिठी, बदलते, मौसम का सामना करना पड़ता है, बालों के प्याज का रसका इस्तिमाल कर सकते हैं सबसे पहले प्याज का रस निकाले रस को बालों में करीब 30 min के लिए रख सकती यह जब यह जाना जाता है एक च cadreक के रसके साथ एक बड़ा चमुअ-ठीक के रस प्याज पच्चमी यूगांडा में नपुंस्तक तक लिए इस्तेमाल की जाने विश्द्य दौव में से एक है प्याज को प्रुषों के लिए लाप दैग माने जाता है और शहाद की साथ प्याज का रस लेना प्रुषों में प्रजनल शम्ता को बढ़ाने में भी मदद करता हैं तो दोस्तों यह थे कच्चा प्याज खाने के फाइदे उमीद है आपको जानकर अच्छी लगे होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और साथ